हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम डॉक्टर आशीष ईश्वरदास अग्रवाल है। मैं child specialist paediatrician Nanded Maharashtra में प्रैक्टिस करता हूँ। इसके अलावा मेरे एक्सपर्टाइज है behaviour, education and developmental problem in children. हम अलग अलग वीडियो बच्चों की बीमारी, बच्चों से रिलेटेड बनाते हैं। ये हमारा नया वीडियो है growth and development of children between six months to twelve months, जिसमें बच्चे का वेट, हाइट और ब्रेन कैसा डेवलप होता है, इससे हम आप, इसके बारे में आपसे बात करने वाले हैं। आप इसको ज़रूर देखिए, इससे आपको पता चलेगा कि आपका बच्चा बराबर डेवलप हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर नहीं हो रहा तो आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना है। तो how weight of the child increases, छः महीने से लेकर दस महीने के बीच में बच्चे का वजन 300 ग्राम पर मंथ बढ़ता है। फिर ग्यारहवें और बारहवें महीने में बच्चे का वजन 200 ग्राम पर मंथ बढ़ता है। जब बच्चे का वजन छः छः महीने से लेकर दस महीने के बीच में 200 ग्राम से कम बढ़ रहा है और ग्यारहवें और बारहवें महीने में 100 ग्राम से कम बढ़ रहा है तो आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। उसी तरह अगर बच्चे का वजन सातवें महीने से लेकर दसवें महीने तक 500 ग्राम से ज़्यादा बढ़ रहा है और ग्यारहवें और बारहवें महीने में 400 ग्राम से ज़्यादा बढ़ रहा है तो भी आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। बच्चे की हाइट कैसी बढ़ती है? बेसिकली बच्चे की हाइट यहाँ से थोड़ी स्लो हो जाती है। आपने हमारे पिछले वीडियो में देखा था कि बच्चे की हाइट तीन से चार सेंटीमीटर पर मंथ बढ़ती है, यहाँ से one to one point five centimetre per month बढ़ती है। अगर बच्चे की हाइट जैसा हम बता रहे हैं नहीं बढ़ रही है तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कीजिए। तो बच्चे की वेट और हाइट बढ़ने में क्या-क्या फैक्टर्स काम करते हैं? क्योंकि बच्चा माँ का दूध पी रहा है इसलिए मदर का डाइट अच्छा होना चाहिए। अगर आपके मदर को किसी डॉक्टर ने कोई दवा लिख के दी है, जैसे कैल्शियम है, आयरन है, विटामिन है, तो मदर ने लेना चाहिए। बच्चे के हाइट बढ़ने में बच्चे का मसाज करना बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे बच्चे के मसल्स और बोन को डेवलपमेंट में चांस मिलता है और बच्चे की हाइट अच्छे से बढ़ती है। इसके अलावा छः महीने तक प्रॉपर ब्रेस्ट फीडिंग और उसके बाद छः महीने के बाद बारह महीने तक माँ का दूध के अलावा वीनिंग, ऊपर का खाना चालू करना चाहिए। ऊपर का खाना क्या देना चाहिए, कितना देना चाहिए, क्या नहीं देना चाहिए, इसका एक अलग वीडियो हमने ऑलरेडी फेसबुक को और व्हाट्सअप पे, यूट्यूब पे लोड किया है। आप उसको ज़रूर देखिए और उसको फॉलो कीजिए। इसके अलावा अगर डॉक्टर आपके, आपके बच्चे को कोई मेडिसिन देते हैं, जैसे कैल्शियम है, विटामिन डी है, आयरन है, तो आपको लेना चाहिए। बच्चे का ब्रेन डेवलपमेंट वेट और हाइट से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वेट मेरा आज भी बढ़ सकता है लेकिन हाइट मेरी नहीं बढ़ सकती। उसके अलावा हाइट इंसान की सिर्फ अठारह साल तक बढ़ती है, लेकिन हाइट से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ब्रेन, क्योंकि इंसान का ब्रेन सिर्फ बारह साल तक बढ़ता है और उसमें से भी 95% ब्रेन पाँच साल की उम्र तक ही बढ़ता है। इसलिए हमें ज़्यादा वेट और हाइट से ब्रेन डेवलपमेंट पे फोकस करना चाहिए। और हम इंडियंस ज़्यादा वेट पे फोकस करते हैं और किसी को पता ही नहीं होता है कि ब्रेन कैसा बढ़ रहा है, इसलिए ब्रेन डेवलपमेंट पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए। तो मैक्सिमम ब्रेन डेवलपमेंट इस एज में ही होती है, तो आपको ज़्यादा फोकस करना चाहिए। And it build foundation of future.
लर्निंग, हेल्थ एंड सक्सेस, क्योंकि जिस इंसान का ब्रेन है वही इंसान ज़िंदगी में आगे जाएगा। और ब्रेन डेवलपमेंट दो फैक्टर पे होता है, जेनेटिक फैक्टर और एनवायरमेंटल फैक्टर। तो कौन से कौन से फैक्टर इंपॉर्टेंट है? जैसे मैंने कहा जेनेटिक, जीन्स को हम चेंज नहीं कर सकते। जेनेटिक मतलब ब्रेन के जो जीन्स है उसके मम्मी और पप्पा से उसको जो मिले हैं वो रहने वाले हैं, हम उसको चेंज नहीं कर सकते। लेकिन एनवायरनमेंट फैक्टर हम चेंज कर सकते। अगर घर में आप बहुत अच्छा एनवायरनमेंट है जहाँ पे सब लोग एक दूसरे से बहुत खुश है, पॉजिटिव एनवायरनमेंट है, तो बच्चे का ब्रेन डेवलपमेंट की स्पीड काफ़ी बढ़ जाती है। और वही घर में काफ़ी झगड़े हैं, स्ट्रेस है, नेगेटिव एनवायरनमेंट है, तो बच्चे की ब्रेन डेवलपमेंट कम हो जाती है। उसी तरह हम बच्चे को क्या-क्या सिखाते हैं, कितना ज़्यादा रीइंफोर्स करते हैं, वो जितना हम ज़्यादा सिखाएंगे बच्चे को उतनी स्पीड से ब्रेन की डेवलपमेंट की स्पीड बढ़ने वाली है। लेकिन अगर हम नहीं सिखाते हैं तो भी ब्रेन डेवलप होगा, लेकिन सिखाते हैं तो स्पीड बढ़ जाती है। उसी तरह उसी के अलावा मदर का न्यूट्रिशन और बच्चे का न्यूट्रिशन, ये दोनों भी फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है ब्रेन डेवलपमेंट में। अगर सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस अच्छा है तो डेफिनेटली उसके पास फैसिलिटीज़ ज़्यादा रहेगी और इससे ब्रेन डेवलपमेंट में ज़्यादा फैसिलिटी आती है। और हार्मोन्स, ये भी एक फैक्टर है जिसको हम चेंज नहीं कर सकते, लेकिन हार्मोन्स फैक्टर अगर प्रॉब्लम क्रिएट करता है, जैसे थायराइड हार्मोन है, ग्रोथ हार्मोन है, तो ये फैक्टर को हम ट्रीट कर सकते हैं। जैसे मैंने कहा कि जेनेटिक को हम बिल्कुल चेंज नहीं कर सकते, लेकिन हार्मोन्स का अगर प्रॉब्लम है और अगर हम वो पिकअप करते हैं तो उसकी ट्रीटमेंट से उसको हम चेंज कर सकते हैं। तो माइलस्टोन्स क्या होता है? Milestone basically stages of development है ब्रेन का। No two babies are similar. जैसे एक बच्चा एक साल पे चलता है, कोई बच्चा चौदह महीने पे चलता है, कोई बच्चा दस महीने पे चलता है, ये तीनों भी नॉर्मल है। और दो तीन चीज़ का आपको ध्यान देना है एज से। माइलस्टोन हमें एज वाइज देखना होता है। जैसे मैं आपको छः महीने का बताऊंगा, फिर नौ महीने का और बारह महीने का। छः महीने का मतलब अगर आपका बच्चा छः महीने हो चुके हैं तो जो भी माइलस्टोन आपके साथ मैं डिस्कस कर रहा हूँ वो आपके बच्चे ने अचीव करना चाहिए। लेकिन उसके बारे में आपको दो फैक्टर को ध्यान देना है। अगर आपका बच्चा प्री मैच्योर पैदा होता है, मतलब एक महीना पहले पैदा होता है, तो एग्जाम्पल देता हूँ मैं, अगर एक फरवरी को पैदा होता है लेकिन उसकी ड्यू डेट, ड्यू डेट मतलब उसके गायनेकोलॉजिस्ट कहता है कि वो दस मार्च को पैदा होने वाला है, तो आपको दस मार्च से उसकी एज पकड़ना चाहिए। हाँ, आप बर्थडे सेलिब्रेशन एक फरवरी को कर सकते हैं, लेकिन आपको दस मार्च से ही ड्यू डेट पकड़ के उसका माइलस्टोन्स को कैलकुलेट करना है। उसी तरह अगर कोई बच्चा एक अप्रैल को पैदा हो, होता है लेकिन उसकी ड्यू, ड्यू डेट दस मार्च की है, तो हमें दस मार्च नहीं पकड़ना है, एक अप्रैल पकड़ना है। तो प्री मैच्योर में ड्यू डेट पकड़ना है और नॉर्मल में ड्यू, बर्थ डेट पकड़ना है और पोस्ट मैच्योर में भी डेट ऑफ बर्थ ही हमें पकड़ना है। इस चीज़ों को हम अगर हम ध्यान देते हैं तो इससे हमें असेसमेंट में काफ़ी ईजी जाता है। फिर भी अगर आपको लगता है डिफ़िकल्टी जारी है तो जब भी आप पीडियाट्रिशियन के पास जाते हैं अपने माइलस्टोन्स के बारे में अपने पीडियाट्रिशियन से ज़रूर डिस्कस करना चाहिए।
तो छः महीने पे क्या क्या माइलस्टोन्स होते हैं? एट सिक्स मंथ हम चार फैक्टर देखेंगे। फिजिकल, फिजिकल में बच्चा रोल ओवर करता है छः महीने पे, मतलब एक साइड से दूसरे साइड, दूसरे साइड से वापस ऐसा हो सकता है। बच्चे को अगर हम बैठ के पकड़ के बिठाते हैं पकड़ के, तो वो आराम से बैठ जाता है और कोई भी ऑब्जेक्ट एक हाथ से दूसरे हाथ पे वो ट्रांसफ़र ईजिली करता है। ये normal milestone at six month of age है। लैंग्वेज डेवलपमेंट में बच्चा को अगर नाम से बुलाते हैं, जैसे मेरा नाम आशीष है, अगर जैसे आशीष कहीं से भी आवाज़ आएगी तो मैं पलट के देखूंगा, तो बच्चा भी आपके नाम से पलट के देखना चाहिए। और इसके अलावा बच्चा कुछ आवाज़ करना शुरू करता है, आ, ई, ऊ, अगर ये आवाज़ नहीं कर रहा है तो उसका माइलस्टोन्स डिलेड है। कोग्निटिव डेवलपमेंट मतलब इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट, इसमें बच्चा क्यूरियोसिटी दिखाए, कोई भी नई चीज़ आती है तो वो देखना चाहता है, उसको एक्सप्लोर करना चाहता है, मुंह में डालना चाहता है, उसके साथ खेलना चाहता है, उसमें क्यूरियोसिटी काफ़ी ज़्यादा होती है। इसके अलावा कोई चीज़ उसको पसंद है और अगर वो रीच नहीं कर पा रहा तो वो पेट से घसरने की या बैठना बैठा होगा तो घसर के वो पकड़ने की कोशिश करेगा। He try to reach out the things which he likes. और सोशल डेवलपमेंट, उसे बड़ा आनंद आता है लोगों के साथ खेलने में। अगर आप उसके साथ खेल रहे हैं और अचानक रोक रोकते हैं तो वो रोना शुरू करता है, और उसको अगर कांच के सामने बिठाते हैं तो बच्चा बहुत आनंद से खेलता है। इस तरह से उसका सामाजिक विकास यहाँ पे छः महीने की उम्र में होता है। तो डेंजरस साइन क्या क्या है? अगर डेंजरस साइन मतलब ये साइन अगर आपके बच्चे में है तो बच्चे के माइलस्टोन डेफिनेटली हैम्पर हो चुके हैं। जो चीज़ उसको दी जाती है वो पकड़ना भी नहीं चाहता है, अगर उसको आवाज़ देते हैं तो रिस्पॉन्ड नहीं करता है और रोल ओवर नहीं करता है, और उसकी बॉडी बहुत स्टिफ हो जाती है, मतलब ईजीली हिल नहीं सकती या बहुत लूज़ हो जाती है। जैसे हम उसको अगर ऐसा पकड़ते तो नीचे आने का डर होता है। तो अगर इस तरह के प्रॉब्लम्स आपके बच्चे में दिख रहे हैं तो आपको इमीडिएटली पीडियाट्रिशियन से कंसल्ट करना चाहिए। अब मैं नौ महीने के माइलस्टोन्स के बारे में आपसे बात करूंगा। नौ महीने मतलब उसके पूरे नौ महीने होने के बाद, नौ महीने की शुरुआत में नहीं, होने के बाद। तो फिजिकल डेवलपमेंट में बच्चा क्रॉल करना शुरू करता है, क्रॉलिंग सबको पता है। अगर वो लेटा है तो वो बैठ सकता है, अगर उसको पकड़ के हम खड़े करते हैं तो पकड़ के कोई भी चीज़ को आराम से खड़ा हो जाता है, और कोई छोटी चीज़ देते हैं तो जाके वो ईजिली पकड़ के मुंह में डाल सकता है। छः महीने में बड़ी चीज़ को पकड़ता है, छोटी छोट नौ महीने में छोटी चीज़ को पकड़ता है, छः महीने में वो ऐसा पकड़ता है, नौ महीने में वो इस तरह से पकड़ता है। इसी तरह लैंग्वेज डेवलपमेंट में अगर उसको नहीं बोलते हैं तो उसको समझता है कि अभी मेरी मम्मी, मेरे पप्पा या मेरे दादी दादा गुस्से में, और वो शांत हो जाता है बहुत, और वो बोलना शुरू करता है बाबा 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 मामा मामा दादा दादा। बाबा का मतलब वो पप्पा नहीं कर रहा है, क्योंकि अमेरिका का बच्चा भी बाबा कहता है, लेकिन ये शब्द वो बोलना शुरू करता है और कुछ शब्दों को वो बोलने की कोशिश करता है। जैसे हम कुछ शब्द बोलते हैं, पानी लेता क्या, दूध लेता था क्या, तो मम दू, इस तरह से बोलने की वो कोशिश कर सकता है।
इसी तरह कॉग्निटिव डेवलपमेंट, जो भी चीज़ उस छुपाई जाती है उसको ढूँढने की कोशिश करता है, तो आप उसके साथ खेल भी सकते हैं, इससे ब्रेन डेवलपमेंट की स्पीड बढ़ती है। जैसे उसका एक अंदर पसंदी खिलौना है तो उसके सामने आधा छुपा के रखिए और उसे पूछिए वो कहाँ है, तो वो ढूंढेगा और निकालेगा। तो इस तरह से आप ब्रेन डेवलपमेंट की स्पीड बढ़ा सकते हैं। पी वॉक मतलब होता है कि आप ऐसा आँख मुँह बंद लीजिए और जोर की खोलिए और जोर जोर की हंसिए, तो वो भी जोर जोर की हंसता है। उसके चेहरे पे आप रुमाल डाल सकते हैं और हटाइए तो वो बहुत जोर की हंसता है या वो रुमाल को नहीं निकालने के लिए कोशिश करेगा। इससे उसके ब्रेन डेवलपमेंट की स्पीड भी बढ़ती है और इसमें कॉग्निटिव डेवलपमेंट ये आना चाहिए नौ महीने के बच्चे को। सोशल डेवलपमेंट में वो नए लोगों को देख के डरना शुरू होता है। नौ महीने तक वो किसी भी नए इंसान के पास आसानी से जाता है, लेकिन नौ महीने नौ महीने के बाद वो नए इंसानों के पास जाने को डरता है। वो सिर्फ घर के मम्मी पापा और घर में जो मेंबर्स होते हैं, जैसे दादा, चाचा, बुआ, उनके पास ही वो आराम से जाएगा। इवन नाना नानी जो बहुत दिनों बाद दिखते हैं, स्टार्टिंग में वो वहाँ जाने को डरता है। इसके अलावा वो ज़्यादातर टाइम जिनके साथ वो ज़्यादा टाइम स्पेंड करता है वहीं टाइम स्पेंड करने की कोशिश करता है। Dangerous sign at nine months of age, अगर वो बैठता नहीं है तो that is dangerous sign. अगर उसके नाम्स को वो रिस्पॉन्ड नहीं करता है that is also a dangerous sign. अगर हम उसको पकड़ के खड़े करने की कोशिश करते हैं पैर पे तो धड़ बोल के नीचे बैठ जाता है पकड़ कर भी, तो that is dangerous sign. एक ऑब्जेक्ट को एक हाथ से दूसरे हाथ पर ट्रांसफ़र नहीं करता है तो that is dangerous sign. घर के कॉमन लोगों को, जैसे दादा कौन है, नानी कौन है, मम्मी कौन है, पापा कौन है, उनको पहचानता नहीं है तो that is dangerous sign. और बाबेल, जैसे बा बा दादा, ये शब्द अगर वो नहीं बोल रहा है तो that is dangerous sign. आपको अपने पीडियाट्रिशियन से इमीडिएटली कंसल्ट करना चाहिए। Milestones at one year of age, physical development में वो पकड़ के आराम से खड़ा खड़ा तो हो जाता है, लेकिन कभी-कभी बगैर पकड़े भी खड़ा हो सकता है और चल भी सकता है। पकड़ के तो वो डेफिनेटली चलना चाहिए। इसके अलावा बॉल को फेंक सकता है इमीडिएटली। लैंग्वेज डेवलपमेंट में जैसे उसे हम कहते हैं ताली बजाओ, टाटा करो, बाबा करो, तो वो सब एक्शन करके दिखा सकता है। हम उसको अगर कोई चीज़ की रिक्वेस्ट करते हैं मेरे को बॉल दो, तो बॉल भी दे सकता है। और हो सकता है पहला मीनिंगफुल वर्ड वो बोले। मीनिंगफुल मतलब वो वर्ड का मतलब उसे पता है, जैसे बाबा दादा मीनिंगफुल वर्ड नहीं है, लेकिन वो मम्मी पापा पानी दूध, इसमें से कोई भी एक शब्द जो उसके साथ कंटिन्यू हम वापरते हैं वो बोल सकता है। कॉग्निटिव डेवलपमेंट में कोई भी चीज़, जैसा मैंने पिछली बार कहा कि आधी छुपाने पर ढूंढ लेता है, यहाँ पे पूरी छुपाने के बाद भी ढूंढ सकता है। उसको ये समझता है फ़ैन किधर है, लाइट किधर है, टीवी किधर है, जो घर के कॉमन चीज़ है उसे पता है कहाँ होते हैं, और वो चीज़ों को वो जगह पे प्रॉपर भी रख सकता है। जैसे एक आधा खिलौना है, अगर उसको बास्केट में हम उसको रखने की आदत डालते हैं तो उसको बास्केट के पास लेके जाएंगे तो वो वो खिलौना वहाँ पे रखेगा। अगर कोई चीज़ देते हैं, जैसे एक कटोरी में पानी उसके सामने रखते हैं तो उसे पता होता है कि कटोरी का पानी हमें उसे पीना है, मतलब वो फेमिलियर चीज़ों को समझने की कोशिश करने लगता है।
सोशल डेवलपमेंट में जैसे वो नया चेहरा देखेगा वो डरने लग जाता है। कोई भी नई जगह पे वो ईजीली कंफर्टेबल नहीं होता है, वहाँ पे जो जाकर वो रोना शुरू करता है। वो बच्चों से भी डरता है, लेकिन छोटे बच्चों को खेलते हुए देखकर आनंदित हो सकता है। इसलिए बच्चों को, एक साल के बच्चे को ग्राउंड पे लेके जाइए और जहाँ बच्चे बहुत सारे खेल रहे हैं उसको दूर से बिठा के दिखाइए, इससे वो काफ़ी मज़ा कर सकता है। तो डेंजरस साइन क्या है? अगर वो खड़े नहीं हो सकता है सपोर्ट के साथ, दैट is dangerous sign. अगर वो बाय बाय टाटा नहीं कर सकता है तो डेंजरस साइन है। वो वर्ड क्लियरली दादा बाबा नहीं बोल रहा है आप, तो that is very dangerous sign. और जो स्किल उसको आ चुकी थी, जैसे अगर वो बैठ रहा था, अब वो बैठना भी मुश्किल हो रहा है उसे, तो that is also a dangerous sign. तो यहाँ पे आप, मैंने आपको छः महीने, नौ महीने और एक साल के ब्रेन डेवलपमेंट के बारे में आपको बताया हूँ। और मैं बीच बीच में कहा कि हम ब्रेन को डेवलप कर सकते हैं। Yes, we can develop the brain of the child, we cannot change the genetics, हम जीन्स को चेंज नहीं कर सकते। अगर हार्मोनल प्रॉब्लम है तो हम उसको ट्रीट कर सकते हैं, लेकिन एनवायरमेंटल फैक्टर आपके पास है, जैसे मैंने आपके साथ डिस्कस किया। इसके अलावा भी बहुत सारे होम बेस्ड प्रोग्राम होते हैं, होम बेस्ड एक्टिविटी होते हैं, जो आप अपने पीडियाट्रिशियन से सीख सकते हैं। अगर वो घर पे करते हैं तो आपके बच्चे की ब्रेन की डेवलपमेंट की स्पीड डेफिनेटली बढ़ने वाली है। तो टेक होम मैसेज क्या क्या है कि अगर आपका बच्चा एक या दो चीज़ मिस कर रहा है तो आपको डर लगना चाहिए, और जब भी आप पीडियाट्रिशियन से जाते हैं तो उसके पास जाके आपको डेफिनेटली उस बारे में डिस्कस करना चाहिए। अगर आपका बच्चा डेंजरस साइन में से फॉलो करता है या मल्टीपल चीज़ों को फॉलो नहीं कर रहा है, जैसे मैंने बताया, तो आपको इमीडिएटली पीडियाट्रिशियन के पास जाना चाहिए और हम हमारे बच्चे का ब्रेन डेवलपमेंट कर सकते हैं। जैसे मैंने कहा, होम एनवायरनमेंट से, सिखाने से, और क्या सिखाना चाहिए, कैसा सिखाना चाहिए, आप अपने पीडियाट्रिशियन से कंसल्ट कर सकते हैं। तो इसके अलावा एक और विषय है जहां मैं यहाँ पे डिस्कस करना चाहता हूँ, vaccination. Vaccination is very important, क्योंकि वैक्सीनेशन से आपका बच्चा कम बीमार पड़ता है और आपके बच्चे की इम्यूनिटी बढ़ती है। इस वक्त कोरोना वैक्सीन की पूरी दुनिया इंतजार कर रही है, इसलिए हर वैक्सीन इंपॉर्टेंट है। शायद कोरोना जैसे डेंजरस वो बीमारी नहीं है, लेकिन अगर आपको बच्चे को बीमारी होती है तो आपको हॉस्पिटलाइज करना होता है, आपका पैसा खर्चा होता है और कभी-कभी जानलेवा भी बन सकती है। तो बहुत सारे लोग पूछते हैं कि सभी वैक्सीन लेना चाहिए। यस, सभी वैक्सीन लेना चाहिए। जो भी वैक्सीन दुनिया में अवेलेबल है आप वहाँ पे पैसा खर्चा कीजिए, हो सक, और आपको मैं विश्वास दिलाता हूँ कि आप पैसा बचा रहे, खर्चा नहीं कर रहे, क्योंकि आपका बच्चा डेफिनेटली कम बीमार पड़ेगा। तो कौन से कौन से वैक्सीन है, क्योंकि मेरा टॉपिक छः महीने से लेके बारह महीने का है, फिर भी मैं बर्थ से आपको सब वैक्सीन के बारे में बता रहा हूँ। बर्थ पे BCG, oral polio vaccine, hepatitis B होता है। छः महीने पे बहुत सारे कॉम्बिनेशन होते हैं। कॉम्बिनेशन वन एक होता है जिसमें डीपीटी, हेपेटाइटिस बी और हिब वैक्सीन देते हैं। कॉम्बिनेशन टू में डीपीटी, हिब, हेपेटाइटिस बी और चौथा एक और ऐड करते हैं पोलियो इंजेक्शन। और इसमें दो प्रकार के होते हैं, एक पेनफुल और एक पेनलेस। इसके अलावा छः हफ्ते पे न्यूमोकोकल और रोटा वायरस ये भी वैक्सीन दी जाती है। और ये सभी वैक्सीन छः हफ्ते के बाद दसवें हफ्ते और चौदहवें हफ्ते में वापस से रिपीट की जाती है।
छः महीने का बच्चा होता है, अब यहाँ से आपके वैक्सीन का एज शुरू होता है। छः महीने के बच्चे को फ्लू वैक्सीन दी जाती है, सातवें महीने के बच्चे को फ्लू वैक्सीन दी जाती है, नौवें महीने के बच्चे को एमएमआर वैक्सीन दी जाती है, दसवें महीने के बच्चे को टाइफाइड कॉन्जुगेटेड वैक्सीन दी जाती है और एक साल के बच्चे को हेपेटाइटिस ए, जापानीज एनकेफेलाइटिस और मेनिंगोकॉकल वैक्सीन दी जाती है। तो इस एक और क्वेश्चन आता है, बहुत सारे पेरेंट्स हमसे पूछते हैं कि सिर्फ गवर्नमेंट वैक्सीन ही ज़रूरी है, बाकी के वैक्सीन ज़रूरी नहीं है। तो मैं यहाँ कहना चाहूँगा आप गलत है। इतना ध्यान दीजिए कि आज से चार पहले, चार साल पहले आपके बच्चा अगर पैदा हुआ हो या आपके कोई रिलेटिव का बच्चा है तो उसको ब्रेन वैक्सीन नहीं मिली वाली है जो आपको गवर्नमेंट में इस वक्त मिली है। रोटा वायरस वैक्सीन गवर्नमेंट में इस वक्त मिल रही है जो एक साल पहले जो बच्चे पैदा हुए थे उसको नहीं मिली है। उसी तरह रूबेला वैक्सीन बहुत लोगों को नहीं मिली है, अब पूरी दुनिया को दी जा रही है। तो गवर्नमेंट के पास जैसे जैसे फंड्स आता है गवर्नमेंट नए नए वैक्सीन इंट्रोड्यूस करती है और वो वैक्सीन उस वक्त डिस्कवर नहीं हो वाली होती है, वो वैक्सीन 10 साल, 15 साल, 20 साल से ऑलरेडी प्राइवेट में मिल रही है और गवर्नमेंट के फंड्स आने के बाद गवर्नमेंट वो इंट्रोड्यूस करती है। अगर आपके पास पैसे का प्रॉब्लम है तो मैं यहाँ सजेस्ट करना चाहूँगा कि गवर्नमेंट के वैक्सीन गवर्नमेंट में लीजिए और जो वैक्सीन गवर्नमेंट में नहीं मिलते वो आप प्राइवेट में ज़रूर लीजिए। तो कुछ कुछ लोग पूछते हैं कि सर अभी तक हमने बहुत सारे वैक्सीन नहीं ली, पर्टिकुलरली गवर्नमेंट वैक्सीन नहीं ली, तो अब हम क्या करें? जैसे छः महीने के पे, डेढ़ महीना, ढाई महीने या साढ़े तीन महीने पे वैक्सीन है जो गवर्नमेंट में नहीं मिलती, हमने वो नहीं ली, तो यस आप अभी भी ले सकते हैं। आप अपने पीडियाट्रिशियन से जाके कंसल्ट कीजिए और वो जैसा सजेस्ट करेंगे उस तरह से आप उसको फॉलो कीजिए। तो सबसे इंपॉर्टेंट टेक होम मैसेज है, जितना हम हमारे बच्चे के ब्रेन डेवलपमेंट, वेट और हाइट पे फोकस करते हैं, उसके अलावा वैक्सीन पे फोकस करते हैं, हमारा बच्चा उतना ही कम बीमार पड़ेगा, उतना ही कॉम्पिटेंट होगा और आगे चल के ज़िंदगी में डेफिनेटली सक्सेस होगा। मेरे बहुत सारे बुक्स हैं, जैसे दो से छः साल के बीच के लिए हसत खेलत बाल विकास और छः से तेरह साल के लिए बाल संस्कार और सीडीज़ है जिसमें बच्चों को डेवलपमेंट, बच्चों के प्रॉब्लम्स के बारे में आपसे डिस्कस किए। अगर आप चाहें तो वो लेकर पढ़ सकते हैं। इसके अलावा हम बहुत सारी चीज़ें लिखते हैं, वीडियोज़ बनाते हैं, तो हम ऑलरेडी सोशल मीडिया पे उसको पब्लिश करते हैं। तो बहुत सारे सोशल मीडिया आपके सामने दिख रहे हैं, आपको जिसमें ज्वाइन करना है कर सकते हैं। हमारा सबसे पुराना social media Facebook positive parenting है और यूट्यूब Dr Ashish Agrawal है। इस पर आप पुराने वीडियोस और पुराने ब्लॉग्स पढ़ सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं, क्योंकि व्हाट्सअप सबसे ईजीली एक्सेसिबल है और बहुत ईजीली ऑपरेट कर सकते हैं, अगर आप चाहते हैं तो ये व्हाट्सअप नंबर दिया है, इस नंबर पे आप एक रिक्वेस्ट भेजिए ज्वाइन मी बोल के, तो हम आपको हमारे व्हाट्सअप ग्रुप में ज्वाइन कर देंगे, जहां पर हफ्ते में दो बार आपको बच्चे के ब्रेन डेवलपमेंट, बच्चे की पढ़ाई, बच्चे की बीमारी के बारे में आपको जानकारी दी जाती है। मैं बच्चों का डॉक्टर हूँ तो मैं बहुत सारे बच्चे तो देखता हूँ। इसके अलावा मेरा एक काउंसलिंग सेंटर है जहाँ पे हम पेरेंट्स की काउंसलिंग करते हैं। जैसे कुछ बच्चे माँ बाप की नहीं सुनते हैं, पढ़ाई नहीं करते, मार्क्स कमा रहे, मोबाइल एडिक्शन एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, कॉन्फिडेंस कम है, या और भी जो प्रॉब्लम है, अगर इस करके प्रॉब्लम हमारे सोशल मीडिया पे आप ज्वाइन कीजिए, आपको फ़ायदा होगा और शायद आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर नहीं होता है तो आप काउंसलिंग के लिए आ सकते हैं। इसके अलावा हम टीनेजर्स की भी काउंसलिंग करते हैं, सिर्फ बच्चों की भी करते हैं और यहाँ बच्चे के साथ माँ बाप की भी काउंसलिंग करते हैं। जैसे बच्चा बड़ा है, अब उसको बनाना है कुछ लाइफ में करियर, लेकिन कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रहा अभ्यास में, पढ़ाई में, मार्क्स कम आ रहे हैं, एग्ज़ाम में सिली मिस्टेक है, एग्ज़ाम फियर है, एग्ज़ाम एनजाइटी है, या माँ बाप के साथ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, तो इस टाइप के प्रॉब्लम के लिए बच्चा अकेला भी आ सकता है या माँ बाप के साथ भी आ सकता है। जैसे मैंने कहा कि ब्रेन डेवलपमेंट एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है, तो बच्चे का ब्रेन कैसा डेवलप करना चाहिए उस बारे में भी हम काउंसलिंग करते हैं। इसके अलावा अगर बच्चे का ब्रेन डेवलपमेंट नहीं हो रहा है तो उसके बारे में भी हम ट्रीटमेंट और काउंसलिंग करते हैं। इसके लिए आप हमारे हॉस्पिटल आ सकते हैं, या अगर अगर आप नांदेड़ में नहीं रहते हैं तो आप ऑनलाइन काउंसलिंग का भी फ़ायदा उठा सकते हैं। सामने एक नंबर दिख रहा है, उन नंबर पे आपको व्हाट्सअप मैसेज भेजना है तो आपको काउंसलिंग चाहिए, तो हम आपको आगे फर्दर हम आपको कांटेक्ट करेंगे और आप उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे मेरा लेक्चर ख़त्म करता हूँ। इस लेक्चर से आपको डेफिनेटली फ़ायदा होगा, ये मैं विश, मुझे विश्वास है। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया तो इसको लाइक कीजिए और इसको शेयर कीजिए। Thank you, thank you, thank you.
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए।